Hello everyone, welcome see all in GDC. मैं गौतम कुमार। आज हम लोग जिला परिषद फार्मासिस्ट जो 2023 में जो रिक्रूटमेंट आई है MAHARASHTRA में टोटल 540 सीट के लिए, उसका फार्माकोलॉजी पार्ट थ्री हम लोग क्या करें, डिस्कस कर रहे हैं। प्रीवियस दो पार्ट में हम लोग लगभग 40 क्वेश्चंस को सॉल्व किए हैं। हर पार्ट में हम लोग 20 क्वेश्चन सॉल्व करते हैं विद देयर एक्सप्लेनेशन। मैं अपने लेवल पे जो भी एक्सप्लेनेशन हो सकता है क्वेश्चंस का उसको मैं एक्सप्लेन करता हूं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको समझ में आए। उसी सीरीज में वंस अगेन आप सभी का स्वागत है और आज वाली क्लास में हम फार्माकोलॉजी के थर्ड पार्ट पे एंटर करेंगे, यानी आज फिर से हम टोटल 20 क्वेश्चंस को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। Come to the first question. First question is first pass metabolism refers to. आपने सुना होगा हाई फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म या फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म। जो हाईली लिपिड सॉल्युबल ड्रग होते हैं वो क्या होते हैं, एब्जॉर्ब होने के बजाय वो क्या हो जाते हैं, मेटाबोलाइज हो जाते हैं और मेटाबोलाइज होकर के बॉडी से बाहर हो जाते हैं, जिस कारण से क्या होती है, ड्रग के एक्शन पे इफेक्ट पड़ती है। बिकॉज हम ये प्रिडिक्ट नहीं कर पाते हैं कि हाउ मच अमाउंट और how much concentration of drug reaches in target organ और नॉट। हम ये नहीं कह पाते हैं कितना परसेंट ड्रग का एब्जॉर्प्शन हुआ, क्योंकि ड्रग क्या हो गया, एब्जॉर्ब होने के पहले ही मेटाबोलाइज होकर के बॉडी से बाहर चला गया। क्लियर? तो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म का मतलब क्या होता है? तो metabolism of drug during its first passage from mouth to oesophagus, नहीं जी ये इनकरेक्ट है। सेकंड आपका क्या कह रहा है जी, metabolism of drug during its passage from the site of absorption into the systemic circulation. Metabolism of drug during when it first comes in contact with the gastric juice, ये भी इनकरेक्ट है। Metabolism of drug on the tongue, ये भी इनकरेक्ट है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर बी, यानी फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म वो होता है सर जब ड्रग पास होते हैं कहां से, साइट ऑफ एब्जॉर्प्शन से सिस्टमिक सर्कुलेशन में। जैसे मान के चलो यहां से ड्रग को पास होना है, ब्लड में जाना है, लेकिन ड्रग कहां पे चला जाता है, तो ड्रग एब्जॉर्ब होकर के ना, ये एब्जॉर्प्शन में ना जाकर के कहां पे चला जाता है, लीवर में चला जाता है मेटाबॉलिज्म के लिए। उसी को हम क्या कहते हैं, फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म कहते हैं। तो option B here is the correct answer for this question. क्या कह रहा है, the first pass effect is phenomenon of drug metabolism when administered orally. जब ओरली ड्रग दिया जाता है, याद रखेंगे हाई फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म हमेशा ऑलवेज एसोसिएटेड विद ओरल और रेक्टल रूट। ये ओरल और रेक्टल रूट के द्वारा ही देखने को मिलता है और नहीं देखने को मिलता है। किसके साथ देखने को मिलता है, तो highly lipophilic drug. Highly lipophilic का मतलब है जो हाईली लिपिड सॉल्युबल ड्रग होते हैं, उसी के साथ केवल देखने को मिलता है। तो ये सब कुछ बेसिक बेसिक पॉइंट है जो आपको और याद रखना है इससे related. Before it reaches the site of action और सर्कुलेशन, ड्रग जब सर्कुलेशन में जाएगा ही नहीं, ड्रग का एब्जॉर्प्शन ही नहीं होगा, ड्रग ब्लड में नहीं जाएगा, तो टारगेट ऑर्गन में भी ड्रग नहीं रीच करेगा, और टारगेट ऑर्गन में नहीं जाएगा तो ड्रग अपना थेरापेटिक इफेक्ट नहीं शो कर पाएगा। ड्रग उससे पहले ही बॉडी से क्या हो जाता है, बाहर हो जाता है। It lead to reduction in the concentration of active drug specifically, जिस कारण से क्या हो जाता है, जो एक्शन देने वाले एक्टिव ड्रग है वो रिड्यूस हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। ठीक है, Come to the next, which of the following route avoid first pass metabolism. क्या कह रहा जी, इनमें से कौन से ऐसे रूट हैं जो अवॉइड करते हैं फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म को? तो which of the following route avoid first pass metabolism, इनमें से कौन से रूट है जो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म को अवॉइड करेंगे? Sublingual, oral, intravenous and intramuscular. तो which of the following route avoid first, first pass metabolism? तो sublingual route, oral route, intravenous route और इंट्रामस्कुलर रूट। तो देखिए ओरल रूट तो बिल्कुल भी नहीं करेगा, यहां पर ओरल रूट नहीं करेंगे बिल्कुल भी नहीं। इंट्रावेनस, इंट्रामस्कुलर और सबलिंगुअल कर सकते हैं। तो ये भी क्वेश्चन गलत है। Which of the following route does not avoid होगा, ठीक है ना, does not avoid first pass metabolism. तो ओरल रूट कभी भी फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म को अवॉइड नहीं करेगा, ठीक नहीं करेगा, ये कॉज करता है। ये क्या करता है? कॉज करता है क्या भाई? तो, आ, first pass metabolism, first pass metabolism को ये कॉज करता है। और इसको दूर करना है तो आप सबलिंगुअल रूट दे सकते हैं, इंट्रावेनस दे सकते हैं और इंट्रामस्कुलर दे सकते हैं, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन गलत दिया गया है, तो आपको यहाँ पर ये क्वेश्चन को छोड़ना है, है ना। मैंने समझा दिया वैसे आंसर इसका कि which of the following route does not avoid, कौन से रूट है जो अवॉइड नहीं करेगा? तो ओरल रूट अवॉइड नहीं करेगा, बाकी सारे रूट अवॉइड करेंगे। इससे भी फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं होगा, इंट्रावेनस रूट से भी फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं होगा, इंट्रामस्कुलर रूट से भी फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं होगा, ठीक है ना। ये इनकरेक्ट दिए गए हैं, ठीक है ना, आपको बस याद रखना है। तो देखिए alternative route and avoid the first pass effect, वो रूट जो फर्स्ट पास इफेक्ट को अवॉइड करता है यानी दूर करता है, यानी इस रूट से अगर आप ड्रग को दोगे तो फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं देखने को मिलेगा। वो क्या है? Insufflation, suppository, intravenous, intramuscular, inhalational, transdermal और सबलिंगुअल। ये वो रूट हैं जिस रूट के द्वारा अगर आप ड्रग को दोगे तो वो क्या करेगा जी, अवॉइड करेगा। क्या चीज को अवॉइड करेगा? फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म को। Come to the next, phenoxybenzamine and anti hypertensive agent is. Phenoxybenzamine क्या है? एंटी हाइपरटेंसिव एजेंट है। क्या है भाई phenoxybenzamine? Alpha blocker, beta blocker, calcium channel blocker, potassium channel activator. ये अल्फा ब्लॉकर तो नहीं, फेंटोलामिन अल्फा ब्लॉकर होते हैं, बीटा ब्लॉकर ड्रग है। क्या है जी? बीटा ब्लॉकर ड्रग है। ये एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग के रूप में यूज होते हैं फिनॉक्सीबेंजामिन, ठीक है। तो देख लेते हैं ऑप्शंस भी यहाँ करेक्ट आंसर है। बीटा हल्क, हेलो अल्काइल अमाइन ग्रुप में ये क्या है जी? फिनॉक्सीबेंजामिन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। अल्फा ब्लॉकर में पाजी तैर रहे थे, डॉग आ गया, अल्फुजोसिन, टैमसुलोसिन अपन याद किए हैं। ट्रिक्स भी मैं आपको दूंगा आगे, जब इसके ट्रिक्स मैं बताऊंगा एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग का। Come to the next question, beta blocker with the membrane stabilizing activity. वैसे बीटा ब्लॉकर जिनके पास मेम्ब्रेन को स्टेबलाइज करने की भी प्रॉपर्टी है, मेटोप्रोलोल, टीमोलोल, एटिनोलॉल, इस्मोलोल, वैसे बीटा ब्लॉकर ड्रग सभी के सभी बीटा ब्लॉकर ड्रग हैं। मेटोप्रोलोल, टीमोलोल, एटिनोलॉल और इस्मोलोल, ये चारों के चारों क्या है? बीटा ब्लॉकर ड्रग हैं।
एक्स्ट्रा एक्टिविटी क्या पूछ रहा है, विद मेम्ब्रेन स्टेबलाइजिंग एक्टिविटी, यानी वैसे ड्रग जिनके पास एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी है, यानी मेम्ब्रेन को स्टेबलाइज करते हैं, तो दैट्स वाई वहां पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेटप्रोलोल। मेटप्रोलोल के पास ये एक्टिविटीज होती है, ठीक है ना। तो देखिए beta blocker with the membrane stabilising activity, कौन कौन से ड्रग हैं जिनके पास मेम्ब्रेन स्टेबलाइजिंग एक्टिविटीज हैं, तो प्रोप्रानोलॉल, मेटप्रोलॉल, लेबिटोलॉल। देखिए तो प्रोप्रानोलॉल के पास है मेम्ब्रेन स्टेबलाइजिंग प्रॉपर्टी, मेटोप्रोलॉल के पास है, लोकल लेबिटालॉल के पास है, एसिब्यूटोनॉल के पास है, ठीक है ना। तो कैसे याद करेंगे, मेम्ब्रेन स्टेबलाइजिंग प्रॉपर्टी किस किस के पास है, तो प्रोप्रानोलॉल, मेटोप्रोलॉल, लेबिटालॉल, एसिब्यूटोनॉल और पिंडोलॉल, इन सब के पास मेम्ब्रेन को स्टेबलाइज करने की एक्स्ट्रा प्रॉपर्टीज है। याद रखेंगे beta blocker possess membrane stabilising local anaesthetic property, ये ट्रिक्स दिया है, इस ट्रिक्स आप इसको याद कर सकते हो, ठीक है। वैसे ये प्रोप्रानोलॉल, मेटोप्रोलॉल, लेबिटालॉल, एसिब्यूटोनॉल, ब्यूटोलॉल और पिंडोलॉल, इन सब के पास मेम्ब्रेन स्टेबलाइजिंग प्रॉपर्टीज होती है। Come to the next question, which among the following is a tricyclic antidepressant? Tricyclic antidepressant जिनको हम फर्स्ट जनरेशन एंटी डिप्रेसेंट भी कहा जाता है, इनको और क्या कहा जाता है student, first generation anti, uh, depressant, anti depressant drug भी कहा जाता है, first generation anti depressant drug. Amitriptyline, trazodone, phenyl, uh, फेनी, फेनेलजिन और फ्लुओक्सेटिन। तो आपका यहाँ पे ड्रग हो जाएगा अमिट्रिटाइलिन, एमिट्रिटाइलिन, नोट्रिटाइलिन, ये जो ड्रग आपके आते हैं ये कहाँ पर, डोथेपिन, डॉक्सेपिन, ये जो ड्रग आपके आते हैं वो फर्स्ट जनरेशन यानी ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट के अंडर में आते हैं। तो एमिट्रिटाइलिन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए फर्स्ट जनरेशन ट्राईसाइक्लिक में है imipramine, amitriptyline, trimipramine, doxepin, dothiepin, clomipramine, desipramine, nortriptyline, amoxapine, reboxetine, ये सारे ड्रग हैं। रिवर्सिबल माओ बी इनहिबिटर मोक्लोबिमाइड, क्लोरजिलिन है, फ्लुओक्सेटिन, फ्लवोक्सामिन, ये सब आपके एसएसआरआई यानी selective serotonin reuptake inhibitor drug है। एटिपिकल एंटी डिप्रेसेंट में trazodone, mianserin, mirtazapine, bupropion, tianeptine, amineptine, atomoxetine, venlafaxine, duloxetine, ये सारे ड्रग्स आ जाते हैं, ठीक है। तो इनको आपको क्या करना है, ध्यान रखना है, ठीक है ना। चलिए come to the next question, all are dopaminergic agonist used in Parkinson except. तो डोपामिनर्जिक जो एगोनिस्ट होते हैं वो पार्किंसन में यूज होते हैं, क्योंकि डोपामिन क्या होते हैं भाई, डोपामिन की कमी के कारण ही पार्किंसन डिसऑर्डर होता है। डोपामिन एसिटाइलकोलिन के कारण, एसिटाइलकोलिन के सॉरी, अ, डोपामिन की क्या हो जाती है, कमी हो जाती है, उस कारण से हमें क्या होता है, पार्किंसन होती है। तो कौन से ऐसे डोपामिन हैं एगोनिस्ट जो पार्किंसन में यूज नहीं होते हैं, एक्सेप्शन पूछा जा रहा है। क्या पूछा जा रहा है स्टूडेंट, एक्सेप्शन। तो यहाँ पे ब्रोमोक्रिप्टिन, रोपिनिरोल, प्रामिपेक्सोल, सिलिजिलिन। तो देखिए सिलिजिलिन एक्चुअली क्या है जी, सेलेजिलिन माओ बी इनहिबिटर है। सेलेजिलिन क्या है जी? माओ बी इनहिबिटर है। माओ बी इनहिबिटर ये ड्रग हैं आपके। सेलेजिलिन, रेसाजिलिन, दो ड्रग आते हैं, मोनो अमीनो ऑक्सीडेज इनहिबिटर हैं। तो सिलेजिलिन यहां पर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखो ये तीनों के तीनों क्या है? एगोनिस्ट हैं। ये क्या है आपके? ये, ये एगोनिस्ट है कौन सा भाई? तो डोपामिन, डोपामिन एगोनिस्ट है। केवल सिलिजिलिन क्या है? तो ये माओ बी इनहिबिटर है, ठीक है ना। तो यहां पर एक्सेप्शन पूछा जा रहा है, दैट्स वाई आंसर क्या हो जाएगा? सिलिजिलिन हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर देखिए दिया गया है माओ बी इनहिबिटर में सिलिजिलिन, रेसाजिलिन ड्रग है, बाकी सारे drug dopamine precursor, levodopa, dopamine agonist, bromocriptine, ropinirole, pramipexole. एक और इसमें ड्रग ऐड कर सकते हो परगोलाइड, परगोलाइड भी एगोनिस्ट हैं। COMT inhibitor entacapone, tolcapone, central anticholinergic trihexyphenidyl, procyclidine, biperiden, orphenadrine, promethazine, peripheral decarboxylase inhibitor carbidopa, benserazide, glutamate NMDA receptor agonist amantadine, ये सारे हो गए। चलिए come to the next question. The cardiovascular disease associated with disorder of heart rate or rhythm is called. Cardiovascular disease associated with the heart rate or rhythm is called. अब वैसे कार्डियोवास्कुलर डिजीज जिसमें हार्ट रेट में प्रॉब्लम हो, डिसऑर्डर किसमें हो, हार्ट रेट में, उनके रिदम में प्रॉब्लम हो, उसे हम क्या कहेंगे? Arrhythmia, myocardial infarction, angina pectoris और इस्चेमिया। सॉरी, तो ऑब्वियस सी बात है स्टूडेंट, इसको हम क्या कहेंगे जी? अरिथमिया कहेंगे, क्योंकि रिदम में डिस्टर्बेंस होना that is the arrhythmia. Rate of frequency में चेंज होना यानी कि हार्ट रेट में चेंजेस आना, चाहे ब्रेडिकार्डिया हो चाहे टेकिकार्डिया हो, यानी हार्ट रेट कम हो चाहे हार्ट रेट ज्यादा हो, क्या कहलाएगा? अरिथमिया कहलाएगा। तो that's why option A here is the correct answer. Arrhythmia means it is regular irregular heart beat, heart beat का इरेगुलर होना। आर्थ्रोस्क्लेरोसिस मींस क्या हुआ? तो ब्लड वेसल्स में लिपिड का डिपोजिशन होना। Arteriosclerosis, loss of elasticity artery due to deposition of calcium. Bradycardia, heart rate का कम होना। कोरोनरी थ्रोम्बोसिस, कोरोनरीज में ब्लड के क्लॉट का होना, फॉर्मेशन होना। Coronary artery disease, this disease artery that supply the heart muscles, वो कोरोनरी आर्टरीज डिजीज मतलब जो आर्टरीज हार्ट में ब्लड की सप्लाई करता है, कोरोनरी आर्टरी, आर्टरी डिजीज कहलाता है। Congenital heart disease, form heart disease that develop before birth, birth के पहले जो है कॉन्जेनाइटल। हार्ट फेलुअर कंडीशन जब ब्लड पंप आउट ना कर पाए हमारे हार्ट, हार्ट फेलुअर हो गया। इस्चेमिक हार्ट डिजीज तो ब्लड की सप्लाई कम हो जाना, ब्लड की कमी हो जाना हार्ट के अंदर में। Myocardial infarction, inadequate flow of blood a part of heart, myocardial tissues में ब्लड का फ्लो कम होना। Pericardial disease, this disease the sac that encase the heart, pericardium. Stroke, something block, blood की सप्लाई का वॉल्यूम का कम आना। टेकिकार्डिया, हार्ट रेट का बढ़ना, ये सब आपको क्या है मीनिंग्स याद रखने हैं, ठीक है ना। हार्ट से रिलेटेड क्या है स्टूडेंट मीनिंग्स है।
Come to the next question, identify the calcium channel blocker. अब इनमें से कैल्शियम चैनल ब्लॉकर को ढूंढिए। तो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर का ट्रिक है जी, नाइट में लाश को नाइफ से काटा गया, जिस अब इस अमल को नमो और दिल्ली के ब्यूरो ने फेल बताया। Nitrendipine, lacidipine, nifedipine, amlodipine, nimodipine, diltiazem, verapamil, fenoldopam. अब बताइए यहाँ पे कौन सा ड्रग है? वेरापामिल। क्यूनिडीन नहीं है, सोडियम चैनल ब्लॉकर है तो नहीं यूज होगा। लीडोकेन भी सोडियम चैनल ब्लॉकर है, नहीं यूज होगा। बीटा ब्लॉकर, ये दोनों क्या हैं जी? तो ये दोनों सोडियम चैनल ब्लॉकर हैं, सोडियम चैनल ब्लॉकर हैं। कहाँ पर यूज होते हैं? अरिथमिया के केस में। वेरापामिल क्या है? कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है, ये कहाँ पर यूज होते हैं? अरिथमिया के केस में। प्रोप्रानोलोल क्या है? बीटा ब्लॉकर है, क्लास टू ड्रग है, अरिथमिया के केस में यूज होंगे। करेक्ट आंसर, क्योंकि यहाँ पर कैल्शियम चैनल ब्लॉकर पूछा गया था तो that's why आपका आंसर क्या हो जाएगा? वेरापामिल। क्या हो जाएगा स्टूडेंट? वेरापामिल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएंगे इस क्वेश्चन के लिए। क्लियर? तो देखिए वेरापामिल यहाँ पर दिया गया है अपना कैल्शियम चैनल ब्लॉकर में, ठीक है। कैल्शियम चैनल ब्लॉकर यहाँ पर दिया ही नहीं गया एक्चुअली, है ना। कैल्शियम चैनल ब्लॉकर जो अभी मैंने आपको ट्रिक्स दिया वो ट्रिक्स है, याद रखना, यहाँ पे नहीं मेंशन किया गया। अब आते हैं एस्पिरिन कॉज। एस्पिरिन क्या कॉज करता है? Decreased bleeding time, increased factor eight, inhibition of platelet homeostasis, increase prothrombin synthesis. तो एस्पिरिन एक्चुअली ब्लीडिंग कॉज करवाते हैं, अल्सर कॉज करवाते हैं, दैट्स वाई इनहिबिशन क्या होंगे? प्लेटलेट के इनहिबिशन ऑफ प्लेटलेट होम्योस्टेसिस। तो ऑप्शन सी, प्लेटलेट की होम्योस्टेसिस को क्या करेंगे? इनहिबिट करेंगे, ताकि क्या होगा? ब्लीडिंग होगा उस कारण से। तो एस्पिरिन क्या कॉज करता है? ब्लीडिंग कॉज करता है, अल्सर कॉज करता है। क्या कॉज करता है जी? अल्सर कॉज करता है। एनएसएआईडी कैटेगरी का ड्रग है। तो ऑप्शन यहाँ पर सी क्या होगा? करेक्ट होगा, inhibition of platelet homeostasis. Platelet homeostasis का मतलब है प्लेटलेट का एक्चुअल वर्क होना, तो उस वर्क को ये क्या करता है? इफेक्ट करता है एस्पिरिन, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। क्या कर रहा है कि aspirin is acetyl salicylic acid, it is rapidly converted in the body to salicylic acid which is responsible for most of the action. ये कन्वर्ट होता है बॉडी में सैलिसिलिक एसिड में, which is responsible for most of the action, most of the action के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। Aspirin even in small dose irreversibly inhibit thromboxane synthesis by platelets, that thus it interfere with the platelet aggregation and bleeding time is prolonged to nearly twice the normal value. This effect last for about a week. कुछ वीक तक का ये इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। Come to the next question, mannitol is classified as, mannitol को क्लासिफाइड किया जाता है कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर के रूप में, पोटेशियम स्पेयरिंग डायरेटिक्स के रूप में, लूप डायरेटिक्स के रूप में और ऑस्मोटिक डायरेटिक्स के रूप में।
Mannitol is classified as carbonic anhydrase inhibitor, potassium sparing diuretics, loop diuretics, osmotic diuretics. तो ऑसम शोर है मनाली के गलियों में, ऑसम से ऑस्मोटिक डायरेटिक्स, शोर से आइसोसॉर्बाइड, गलियों से ग्लिसरॉल और मनाली से मैनिटॉल। ये तीन ड्रग ऑस्मोटिक डायरेटिक्स के कैटेगरी में आते हैं। कैसे याद करते हैं? ऑसम शोर है मनाली के गलियों में, ऑसम से ऑस्मोटिक डायरेटिक्स, शोर से आइसोसॉर्बाइड, गलियों से ग्लिसरॉल और मनाली से मैनिटॉल। तो मैनिटॉल कहां पर आ जाएगा? Option D, that is the osmotic diuretics. तो कुछ ऐसे निमोनिक्स होते हैं, ऐसे ट्रिक्स होते हैं जिनको हमें अप्लाई करना होता है ताकि क्वेश्चंस क्या हो जाए, इजीली वहां पर सॉल्व हो जाए। क्योंकि इतने सारे ड्रग्स क्लासिफिकेशंस हैं और उन क्लासिफिकेशन से ही क्वेश्चन सबसे ज्यादा आपको पूछे जाएंगे, तो that's why ये सब ट्रिक्स आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर दिया गया है जी ऑस्मोटिक, मैनिटॉल, आइसोसॉर्बाइड और ग्लिसरॉल, देखिए क्लासिफिकेशन में, ठीक है। हाई एफिकेसी में फ्रूसेमाइड, बुमेटेनाइड, एथ्राक्रानिक एसिड, मर्सलाइल, ये सारे क्लासिफिकेशंस हैं, एक बार आप इसको देख लेंगे, ठीक है। Come to the next question. Uh, drug of choice for morning sickness. Morning sickness, domperidone, doxylamine, granisetron, corticosteroid. Morning sickness में यानी सुबह सुबह जिनको वॉमिटिंग वगैरह जैसा फील होता है उस केस में डॉक्सिलामिन, डॉली को, डॉली को मॉर्निंग सिकनेस देखने को मिला। ऐसे याद करते हैं कि मॉर्निंग सिकनेस किसको होता है, डॉली को, तो डॉली से हो जाएगा doxylamine. Option B here is the correct answer. Yes, option B. देखिए डायरेक्ट क्लासिफिकेशन से क्वेश्चंस हैं और यहाँ पर इनके यूज से बेस पर किया गया, यूज के बेस पर क्लासिफाइड किया गया कि इनका यूज कहाँ पर है। I think आपको ये भी क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएंगे। Come to the next question. तो वही है, treatment of morning sickness include vitamin B six supplement, pyridoxine, ginger and drugs such as doxylamine. Continuing symptoms might require prescription anti nausea medications. ये सब आपको बेसिकली इनमें देखने को मिल सकते हैं। Come to the next question. What is the mechanism of action of five fluorouracil? Five fluorouracil ये आपका, बेसिकली एंटी कैंसर ड्रग भी है, साइटोटॉक्सिक एक्टिविटी कॉज करते हैं। इनका एक्शन क्या है? तो it block thymidine synthetase, it block helicase, it block topoisomerase and it block DNA polymerase. तो it block thymidine synthetase, thymidine synthetase को ये क्या करते हैं स्टूडेंट, ब्लॉक करते हैं। Five fluorouracil, five flucytosine, ये सारे ड्रग्स हैं इस कैटेगरीज में। एंटी कैंसर ड्रग में भी आपने इसको पढ़ा होगा। तो थाइमिडीन सिंथेटेज को क्या करते हैं, ब्लॉक करते हैं। तो five flu, fluorouracil is activated to fluorodeoxyuridine monophosphate. This interfere with the DNA synthesis and function by inhibiting thymidylate enzyme. 5-fluorouracil is interfere with the synthesis and causing cytotoxic effect. ये क्या करते हैं जी, इंटरफेयर करते हैं और सिंथेसिस कॉज करते हैं cytotoxic effect. 5-fluorouracil show anti cancer effect at S phase of cell cycle. S phase of cell cycle में ये एंटी कैंसर इफेक्ट क्या करते हैं, कॉज करते हैं, ठीक है। चलिए अब आते हैं plant drug use to treat malaria. वैसे प्लांट जो ड्रग जो मलेरिया को ठीक करता है, ट्रीट करता है, यानी वो प्लांट है, प्लांट के सोर्स से उस ड्रग को हम ऑब्टेन करते हैं और उनके पास प्रॉपर्टी क्या है, तो एंटी मलेरियल एक्टिविटीज है। उनके पास क्या है जी, एंटी मलेरियल एक्टिविटी है। Artemisinin, emetine, vincristine, all of the artemisinin correct answer होगा। आर्टेमिसिनिन के पास क्या है जी, एंटी मलेरियल प्रॉपर्टीज है, याद रखना डायरेक्ट, ठीक है ना। तो artemisinin highly bitter compound is सेक्यूस्टरपिन, सेक्यूटरपिन का ड्रग है आपका सेस्क्यूटरपिन, टर्पिनॉइड कैटेगरी का है, सी पंद्रह और एच ट्वेंटी फोर इसका फॉर्मूला होगा। तीन आइसोप्रीन यूनिट बनेंगे, यानी फर्नासिल पायरोफॉस्फेट से इनकी क्या होती है, सिंथेसिस होती है। मेवालोनिक एसिड पाथवे में आपने पढ़ा होगा, ठीक है ना। प्लांट आर्टेमिसिया ओएनुआ से इनको ऑब्टेन किया जाता है। It has been used in the Chinese traditional medicine for the almost 2000 year, 2000 साल से इनको यूज किया जा रहा है। Several anti synthetic analogue have been obtained including artesunate, artemether, ये सारे हैं। Artemisinin derivative are now the first line drug in the treatment of falciparum malaria. Falciparum malaria में फर्स्ट लाइन ड्रग के रूप में इनको यूज किया जाता है आर्टेमिसिनिन डेरिवेटिव्स को, यानी कि आर्टसुनेट, आर्टमिथर, डाईहाइड्रो आर्टेमिसिनिन, इन सब ड्रग्स को, ठीक है। चलिए come to the next question, an oral hypoglycaemic. Oral hypoglycaemic मतलब जो एंटी डायबिटिक ड्रग है, डायबिटीज को जो ठीक करते हैं, ब्लड ग्लूकोज लेवल को जो कम करते हैं। ओरल हाइपोग्लाइसेमिक, हाइपोग्लाइसेमिक मतलब वो ड्रग जो ब्लड ग्लूकोज लेवल को क्या करे स्टूडेंट, कम करे, ब्लड ग्लूकोज लेवल को क्या करे, डिक्रीज करे, ठीक है ना। तो which is a dipeptidyl peptidase four inhibitor, इनमें से कौन से ड्रग हैं जो डाईपेप्टिडाइल पेप्टिडेज फोर इनहिबिटर हैं जी, पियोग्लिटाजोन, सीटाग्लिप्टिन, लिराग्लूटिन, ग्लूटाइड और इम्पाग्लिफाजोलिन। तो यहाँ पे ड्रग आपका हो जाएगा जी सीटाग्लिप्टिन। सीटाग्लिप्टिन जो ड्रग है वो डाईपेप्टिडाइल पेप्टिडेज फोर एंजाइम इनहिबिटर है। क्लासिफिकेशन सही है, डायरेक्ट इसको याद करना है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन में पोटेशियम चैनल ब्लॉकर कौन से हैं, sulphonyl urea, first generation, second generation, याद रखना है आपका। डाई जो आपका डीपीपी फोर इनहिबिटर है, sitagliptin, saxagliptin, vildagliptin, GLP one analogue है आपका, एक्सेनाटाइड, लिराग्लूटाइड। ये ड्रग क्यों यूज होते हैं सब मैं आपको जब पढ़ाऊंगा डायबिटीज तो उस केस में मैं बहुत अच्छे से इसको क्लियर करूंगा, ठीक है। Come to the next, which of these is not a long acting insulin. इनमें से कौन से लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन नहीं है, नहीं है पूछा जा रहा है तो ध्यान देंगे, नहीं कौन से है भाई, तो डेग्लूडेक है जी, ग्लार्जिलिन है, डेटमिर है, लिस्प्रो नहीं है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, lispro. Lispro long acting insulin नहीं होते हैं, ठीक है ना, बाकी सब हैं। तो देखिए इंसुलिन ग्लार्जिलिन, इंसुलिन डेटिमिर याद रखेंगे। तो degludec, insulin degludec ultra long acting basal insulin analogue that was developed by the Novo Nordisk. तो याद रखेंगे यहाँ पर शॉर्ट एक्टिंग में रेगुलर में इंसुलिन आपको याद रखना है।
Rapid acting insulin lispro, insulin aspart, insulin glulisine, है ना। तो लिस्प्रो क्या है? रैपिड, रैपिड मतलब शॉर्ट एक्टिंग, फास्ट एक्टिंग यानी शॉर्ट एक्टिंग, ठीक है ना। यहाँ पर लॉन्ग एक्टिंग पूछा जा रहा था, तो लॉन्ग एक्टिंग, आ, ये नहीं है, ये कैसे है? शॉर्ट एक्टिंग है। शॉर्ट यानी कि रैपिड एक्टिंग ड्रग है। कैसे है? रैपिड एक्टिंग ड्रग है। इंसुलिन लिस्प्रो, इंसुलिन अस्पार्टेट और ग्लूलिसिन, ठीक है ना। इसको ऐसे याद करते हैं कि फास्ट बॉलर है ली, ली मतलब ब्रेट ली, है ना। आ, ग्लूली यानी कि, आ, उमर गुल एक पाकिस्तान का बॉलर था, और स्पार्टेट मतलब अख्तर, ये सब फास्ट बॉलर है। ऐसे करके अपन याद कर सकते हैं इसको। Come to the next question, who demonstrated the therapeutics effect of Prontosil a sulfonamide dye. तो हु डिमॉन्स्ट्रेटेड, किसने डिमॉन्स्ट्रेट किया था प्रोंटोसिल के बारे में? तो यहाँ पे एक्सर आंसर ही डायरेक्ट दिया गया है, डोमैक, है ना, एक साइंटिस्ट है जी, इसमें कुछ माइंड लगाना है नहीं। इन्होंने ही सबसे पहले सल्फो, सल्फोनामाइड डाई के बारे में बताया था डोमैक ने, ठीक है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा? डोमैक हो जाएँगे, ठीक है ना, डायरेक्ट याद करना है। The modern era of chemotherapy was used by Domagk in 1935, the demonstrating the therapeutics effect of Prontosil और sulfonamide dye in a pyogenic infection. Pyogenic infection में इसको यूज किया जाता है, ये इन्होंने बताए थे। It was soon realize that activity moiety was para-aminobenzene sulfonamide. इनके पास क्या है? पैरामिनो बेंजोइक सल, सल्फोनामाइड है प्रोंटोसिल के पास, इसलिए इनको सल्फोनामाइड के कैटेगरी के अंदर में इसको कंसीडर किया गया। पहले उनको पता नहीं था, बाद में पता हुआ। Come to the next, Loeffler syndrome is associated with which of the following drug. Loeffler syndrome किस ड्रग के साथ देखने को मिलता है? Nitrofurantoin, streptomycin, aminoglycoside, erythromycin. Loeffler एक सिंड्रोम है जी, जो बेसिकली आपको किसके साथ देखने को मिलता है? नाइट्रोफ्यूरेंटोइन के साथ देखने को मिलता है। तो याद रखेंगे, कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो डायरेक्ट आपको याद रखना है। लोफलर सिंड्रोम नाइट्रोफ्यूरेंटोइन के साथ, ठीक है ना। तो स्ट्रेप्टोमाइसिन ऑटोटॉक्सिसिटी यानी हियरिंग लॉस करता है नाइट्रोफ्यूरेंटोइन, लोफलर सिंड्रोम कॉज करता है। अमीनोग्लाइकोसाइड भी ऑटोटॉक्सिसिटी कॉज करेगा, नेफ्रोटॉक्सिसिटी कॉज करेगा, यानी किडनी को भी डैमेज करेगा। एरिथ्रोमाइसिन जीयूटी रीजन को अपसेट करेगा, cholestatic hepatitis, HME inhibition cause करेगा। Chloramphenicol grey baby syndrome, bone marrow depression, diarrhoea, ये सब कॉज करेंगे। सीसाप्राइड जो ड्रग है student belong to the class of, cisapride किस कैटेगरी में आता है? Next question, five H T antagonist, H one antihistamine, neuro neuroleptic और प्रोकाइनेटिक। तो सीसाप्राइड जो आपका ड्रग है स्टूडेंट प्रोकाइनेटिक ड्रग है, एंटी एमेटिक में आपने इसको पढ़ा होगा, ठीक है। सीसाप्राइड, मेटाप्राइड, ये सब सारे ड्रग हैं। तो प्रोकाइनेटिक ड्रग के अंडर में आएँगे, ये गैस को एम्प्टी करेंगे, फास्ट करेंगे, ताकि पेट के अंदर में फूड ना हो, जिससे वॉमिटिंग ना हो। तो प्रोकाइनेटिक है, cisapride belong to the class of prokinetic, clear.
प्रोकाइनेटिक एजेंट में क्या है, तो a prokinetic agent is type of drug which enhance gastrointestinal activity motility by increasing the frequency strength of contractions but without disrupting their rhythm. Drug include domperidone, metoclopramide, cisapride और मोसाप्राइड, ये सब ड्रग इसके अंडर में आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डेपाग्लिफा, डेपाग्लिफ्लोजिन कॉज हाइपोग्लाइसीमिया। ये, अ, एंटी डायबिटिक ड्रग है, डायबिटीज के पेशेंट को यूज किया जाता है, ओरल हाइपोग्लाइसेमिक ड्रग है। तो डिपाग्लिफ्लोजिन कैसे हाइपोग्लाइसीमिया यानी ब्लड ग्लूकोज लेवल कम कैसे करते हैं, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पूछा जा रहा है। तो increase glucose uptake in cell, inhibiting gluconeogenesis in liver and kidney, increasing glucose excretion in urine, sensitizing insulin receptor. तो बेसिकली डेपाग्लिफ, अ, जो ग्लिफ्लोजिन जो है वो हाइपोग्लाइसीमिया कॉज करता है, increasing glucose excretion in urine, urine के अंदर में ग्लूकोज के एक्सक्रीशन को ये क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, increasing glucose excretion in urine, urine में ग्लूकोज एक्सक्रीशन को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, ठीक है। कौन सा, डेपाग्लिफ्लोजिन, क्लियर। तो ऑप्शन सी यहाँ पे सही होगा। तो inhibiting dapagliflozin block reabsorption of filter glucose in the kidney, increasing urinary glucose excretion, glucose excretion को यूरिन के द्वारा बाहर करेगा ताकि ग्लूकोज का लेवल बॉडी में कम हो जाए, ठीक है ना। आज यानी इस सीरीज का पार्ट थर्ड का last question, which of the following is a selective H one receptor agonist. इनमें से कौन सा selective H one receptor agonist है? एच वन यानी कि histamine receptor agonist, four methyl histamine, impromidine, two thiazolyl ethylamine, chlorpheniramine. तो which of the following is a selective H one receptor agonist? Selective H one receptor agonist आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन से ड्रग हैं। तो four methyl histamine, impromidine, two thiazolyl ethylamine और क्लोरफेनिरामिन। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा जी एच वन रिसेप्टर एगोनिस्ट की बात की जा रही है तो two thiazolyl ethyl amine drugs हो जाएँगे जो वहाँ पर आपको एज अ एगोनिस्ट बाइंड करेंगे। तो हिस्टामिन पे H one H two H three पे agonist, histamine betahistine, H one पे two methyl histamine, two pyridyl ethylamine, two thiazolyl ethylamine, H two पे डीमाप्रिट और इम्प्रोमिडिन, और एच थ्री पे अल्फा मिथाइल हिस्टामिन और इमेटिट, ये ड्रग आपके हो गए। तो आज हम लोग फिर से टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस को सॉल्व किए, यानी टोटल थ्री पार्ट में फार्माकोलॉजी पार्ट वन टू थ्री में जिला परिषद लेवल पे जो आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, MAHARASHTRA में जो अभी टोटल वैकेंसी फाइव फोर्टी आई है उसमें सिक्सटी क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर लिए। टोटल मैं फोर हंड्रेड क्वेश्चन आपसे सॉल्व करवाऊंगा। टोटल ट्वेंटी पार्ट में फार्माकोलॉजी के जो पार्ट है, ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन के ट्वेंटी पार्ट में लेकर के आऊंगा, जिसमें थर्ड पार्ट आज क्या हो गया स्टूडेंट, कंप्लीट हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ, नेक्स्ट AXPLANATION के साथ। Thank you everyone for watching GDC and supporting GDC. Thank you once again.